हलो बच्चो, वेलकम टू स्मार्ट केड्स, एक और वीडियो में स्वागत है, तो आज हम पढ़ने वाले हैं, शेप्स के नेम, यानी आकार के नाम, हिंदी और इंग्लिश दोनों में, तो चलो स्टार्ट करते हैं, फर्स्ट है, स्क्वेर, S-Q-U-A-R-E, स्क्वेर, हिंदी म कौन सा है, नेक्स्ट सेप है, सरकल, C-I-R-C-L-E, सरकल, हिंदी में इसे कहते है, चक्रकार, चक्रकार, यानी सरकल, अगला शेप, अगला शेप है, रेक्टैंगल, R-E-C-T-A-N-G-L-E, रेक्टैंगल, और हिंदी में हम इसे कहते है, आयात, और हिंदी में हम इसे कहते हैं अंडाकार अगला कौन सा है अगला है ट्रैंगल ट्रैंगल और हिंदी में हम इसे कहते हैं त्रिकोन यानी त्रिकोन सो नेक्स्ट छेप अपना है हार्ट एच ए ए आर्टी हार्ट शेप और हिंदी में हम कहते हैं हृदयकार हृदयकार सो नेक्स्ट शेप है नेक्स्ट कौन सा शेप है नेक्स्ट है स्टार से एस टी ए आर स्टार शेप सबीजल मेरे पीछे बोलो तारा आकार तारा आकार सो अगला शेप है रॉम्बस और हिंदी में हम इसे कहते हैं विश्यम कौन हिंदी में कहते हैं विश्यम कौन next शेप कौन सा है next है कौन c o n e कौन हिंदी में हम इसे कहते हैं शंकूकार शंकूकार सो अगला शेप कौन सा है अगला शेप है पैंटगोन p e n t a j o n पैंटगोन और हिंदी में हम कहते हैं पंच कौन पंच कौन अगला है क्यूब C-U-B-E क्यूब और हिंदी में इसका नाम है धन धनी आकार धन धनी आकार सो नेक्स्ट है क्रोस C-R-O-S-S क्रोस शेप हिंदी में हम इसे क्रोस ही कहते हैं क्रोस शेप नेक्स्ट कौन सा है नेक्स्ट है क्रिसेंट C-R-E-S-C-E-N-T क्रिसेंट शेप हिंदी में हम इसे कहते हैं वर्दमान वर्दमान आकार नेक्स्ट शेप है सिलेंडर C-Y-L-I-N-D-R सिलेंडर शेप बेलनाकार हिंदी में कहते हैं बेलनाकार बेलन जैसा बेलनाकार और लास्ट है डाइमंड डी आई ए मो एंडी डाइमंड शेप हिंदी में हम इसे कहते हैं हिरिदैकार तो बच्चों वीडियो पसंद आई है तो लाइक करो और शेप्स के नेम नहीं याद हुए तो रिपीट करके देख लो लाइक करो सब्सक्राइब करो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बाई